Hello children, good morning. Open page number 34. Today's lesson is Rajendra Babu. आज हम पढ़ने वाले हैं श्री राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में, जिन्हें राजेंद्र बाबू भी कहते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पे प्रश्न दिए हैं, देश का प्रथम नागरिक किसे कहा जाता है? देश का प्रथम नागरिक किसे कहा जाता है? और दूसरा प्रश्न है, आज़ाद भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो प्यारे बच्चों, देश का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति को कहा जाता है, या देश के प्रथम व्यक्ति कौन होते हैं? राष्ट्रपति होते हैं। और भारत के पहले राष्ट्रपति भी आ, श्री राजेंद्र प्रसाद जी थे, जिन्हें राजेंद्र बाबू भी कहते हैं। और तीसरा क्वेश्चन है कि हमारे देश में अब तक कितने राष्ट्रपति हुए हैं? तो इसका आपने ढूंढना है। इस प्रश्न को मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ कि भाई हमारे देश में अब तक कितने राष्ट्रपति हुए हैं। अभी जो प्रेजेंट में है वो है रामनाथ कोविंद। तो आपने पता करना है कि रामनाथ कोविंद कौन से राष्ट्रपति हैं, तो आपको पता लग जाएगा। चलिए पाठ को शुरू करते हैं। सादा जीवन उच्च विचार महापुरुषों की पहचान है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे देश के राष्ट्रपति होते हुए भी बहुत सीधे साधे और सरल स्वभाव के थे। उनके मन में छोटे बड़ों का कोई विचार नहीं था, वो मतलब किसी में भेदभाव नहीं करते थे। तो चलिए, एक कहानी है उनके बारे में, तो हम समझने का प्रयास करते हैं कहानी से कि क्या बात है इस कहानी में। सुबह का समय था, गज्जन नल से एक बाल्टी भरता, मतलब पानी की बाल्टी भरता है ना, पानी नहीं लिखा हुआ, बाल्टी भरता और उसे लेकर भवन की ओर दौड़ता। इस बीच नल के नीचे रखी बाल्टी भर जाती, वह उसे उठाता और लेकर दौड़ा दौड़ा भीतर जाता, है ना। ये कर्म ऐसे चलता रहता था। तभी कंधे पर अंगोछा डाले, हाथ में धोती और लोटा लिए एक व्यक्ति वहाँ आया। वह बोला, भाई जरा बाल्टी दे दो, हमें भी नहाना है। तो गज्जन तो पहले से ही पानी भर रहा था और भवन की तरफ ले जा रहा था। दूसरा व्यक्ति भी आया और कह रहा है कि भाई हमें बाल्टी दे दो क्योंकि हमें भी नहाना है। पुराने समय आप देख सकते हैं, ये पिक्चर है, देखो ये गज्जन जो है बाल्टी क्या है ले जा रहा है, एक बाल्टी भर रहा है और दूसरी ले जा रहा ले जा रहा है। तो अब देखिए दूसरा व्यक्ति कौन है। Next page, page number thirty five.
अब देखो गज्जन क्या कह रहा है, तुम्हें क्या जल्दी है, कुछ देर रुक जाओ, अभी हमें भीतर पानी पहुंचाना है। गज्जन ने कहा। क्या कहा? तुम्हें क्या जल्दी है, कुछ देर रुक जाओ, अभी हमें भीतर पानी पहुंचाना है। ये गज्जन ने कहा, याद रखना। बस एक बाल्टी दे दो। अब वो दूसरा व्यक्ति क्या कह रहा है, बस एक बाल्टी दे दो। देखो यहाँ पे देख सकते हैं आप, देखो बातें हो रही हैं, है ना। एक कॉमन टेप है, नल जिसे हम कहते हैं, है ना। तो वहाँ पे क्या है, बात हो रही है। बस एक बाल्टी दे दो, झट से दो चार लोटे पानी डाल लेंगे, उस व्यक्ति ने कहा कि भाई झट से जो है हम दो चार जो है लोटे पानी डालते हैं और आप हमें एक बाल्टी दे दो। अरे तुम समझते क्यों नहीं, आज सभा है, भीतर बड़े बड़े लोग आए हुए हैं, उनके नहाने के लिए हर कमरे में पानी पहुंचाना है, देर मत करवाओ। गज्जन ने बाल्टी लेकर जाते हुए कहा। तो अब गज्जन भी जो है अपना काम कर रहा था, तो वो कह रहा है भाई देर मत करवाओ, अंदर क्या है भवन में बहुत सारे लोग आ रखे हैं, उनके लिए मैं अलग अलग कमरों में पानी पहुंचा पहुंचा रहा हूँ। ठीक है, देखो अच्छा अच्छा लाओ हम भी मदद कर देते हैं, वह व्यक्ति बोला। अब वह व्यक्ति बोला कि भाई अच्छा ठीक है लाओ, हम भी क्या है आपकी मदद करते हैं। उस व्यक्ति ने धोती गर्दन पर डाली, लोटा रखा और बाल्टी भरते ही दौड़ दौड़ कर दौड़ दौड़ कर गज्जन को पकड़ाने लगा। तो व्यक्ति भी क्या है गज्जन की हेल्प करने लगा, उनकी मदद करने लगा। थोड़ी देर में सब कमरों में पानी पहुंच गया। गज्जन बैठकर सुस्ताने लगा। और जल्दी से जो है दो आदमियों ने काम किया तो क्या हुआ, जल्दी काम हो गया। और फिर गज्जन बैठ के क्या है सुस्ताने लगा। मतलब ऐसे ना बैठ जाते हैं ना आराम से, फिर सुस्ताते हैं, कोई छोटी सी नैप लेता है, झपकी लेता है, कोई उबासी लेता है, है ना। तो ऐसे ही गज्जन बैठ के क्या है सुस्ताने लगा, मतलब रिलैक्स हो गया वो। उस व्यक्ति ने झटपट स्नान किया और गज्जन को धन्यवाद देकर वहाँ से चला गया। फिर क्या हुआ, फिर व्यक्ति ने क्या है स्नान किया और वहाँ से चला गया। वो व्यक्ति कौन है उसके बारे में हम जान लेंगे आगे, वैसे आप समझ गए होंगे, है ना। थोड़ी ही देर में सभा शुरू हुई। स्वयंसेवक नेताओं को शरबत शरबत के गिलास पकड़ा रहे थे। अब स्वयंसेवक क्या कर रहे थे, नेता लोगों को शरबत के गिलास पकड़ा रहे थे। आजकल गर्मी है तो शरबत बहुत पीते हैं लोग, है ना। गज्जन भी उत्साह से सबको गिलास पकड़ा रहा था। तो गज्जन भी स्वयंसेवक था और वो भी क्या कर रहा था, सभी नेताओं को बड़े उत्साह से गिलास पकड़ा रहा था।
उसने सामने बैठे व्यक्ति को गिलास पकड़ाए तो वह हक्का बक्का रह गया। अरे, ये तो वही है जिन्हें मैंने बाल्टी नहीं दी थी। अब देखो, गज्जन ने वहाँ पे उस व्यक्ति को देखा और कहा कि भाई ये तो वही व्यक्ति है जिसको क्या है मैंने बाल्टी नहीं दी थी। गज्जन को हक्का बक्का देखकर मदन मोहन मान मालवीय जी बोले। कौन थे वहाँ पे? मदन मोहन मालवीय जी भी थे। वो बोले, उन्हें नहीं जानते हो भाई? अभी मदन मोहन मालवीय जी ने कहा कि उन्हें नहीं जानते हो भाई, ये तो अपने राजेंद्र बाबू हैं। गज्जन ने राजेंद्र बाबू के पैर पकड़ लिए और क्षमा मांगने लगा। राजेंद्र बाबू मुस्कुराए और गज्जन को गले से लगा लिया। गज्जन को गले से लगा लिया। सादगी के पुजारी ये राजेंद्र बाबू हमारे पहले राष्ट्रपति बने। तो सादगी के जो पुजारी, जिनको मतलब जिनका क्या है, जो जिनका सादा जीवन होता है, तो यहाँ पे क्या है, उनको उपमा दी गई। क्या दी गई? अलंकृत किया गया उनको कि भाई सादगी के पुजारी हैं ये। कौन? सादगी के पुजारी ये राजेंद्र बाबू हमारे पहले राष्ट्रपति बने। राष्ट्रपति भवन में रहने पर भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के रहन सहन में कोई अंतर नहीं आया। तो प्यारे बच्चों, आप ये समझिए कि जो वो व्यक्ति था जिसको गज्जन ने मना किया, वो क्या थे? हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद थे। और उनको यहाँ पे क्या उपमा दी गई कि वो क्या है, सादगी के पुजारी हैं, मतलब बहुत ही सादा जीवन जीने वाले व्यक्ति थे। वे सदा एक साधारण किसान की तरह ही जीवन बिताते रहे और देश की सेवा करते रहे। तो प्यारे बच्चों, राजेंद्र बाबू ने क्या किया कि सादा जीवन बिताया। वो राष्ट्रपति भवन में भी रहे तो बड़े सादगी से रहे, एक किसान के जैसे उन्होंने क्या है, वह क्या है, वहाँ पे अपना जीवन बिताया। तो प्यारे बच्चों, हमें पाठ से क्या शिक्षा मिलती है कि हमेशा हमें क्या है, अपने जो विचार हैं वो अपने क्या है, ऊँचे रखने हैं। हमने अच्छे से पढ़ाई करनी है और अपने विचारों को ऊँचा रखना मतलब दूसरे के प्रति सहानुभूति रखना, जिसको आवश्यकता है उसकी मदद करना, है ना। आ, जो से वृद्ध व्यक्ति हैं और किसी की रोड क्रॉस करने में मदद कर सकते हैं। कहीं कोई गरीब असहाय है तो उसे अगर आप सक्षम हैं तो आप उसे क्या है, खाना जो है दे सकते हैं। तो इस प्रकार से अनेक प्रकार से आप जो है समाज की मदद कर सकते हैं। तो इस प्रकार से सादा जीवन जीना है और ख़ुद भी जो है बहुत ही पॉम्प एंड शो, मतलब शानो शौकत किस के साथ नहीं जीना तो है, ठीक है, शानो शौकत से जीना है, लेकिन इतना भी ज़्यादा ना हो कि आपका एक अलग सा जो है बहुत ही अलग एक स्टैंडर्ड हो जाए समाज से। तो सादगी भी जीवन में होनी चाहिए। तो प्यारे बच्चों, इस पाठ को आप जो है अच्छे से पढ़ें और समझें। धन्यवाद।